आज हम एक ऐसे नेता की बात करेंगे जो सिर्फ एक ही बार चुनाव लड़ा और वो भी हार गया। एक ऐसा नेता जो मीडिया में खबरें प्लान करने के लिए जाना जाता था। एक ऐसा नेता जिसके पास रिपोर्टर्स का आना जाना लगा रहता था। आज हम बात करेंगे मोदी सरकार के संकट मोचक अरुण जेटली की। जेटली का परिवार लाहौर में रहता था, लेकिन बंटवारे के बाद दिल्ली आकर बस गया। जेटली भी भारत के अन्य नेताओं के जैसे छात्र राजनीति के प्रोडक्ट थे। वो दिल्ली विश्वविद्यालय में एबीवीपी की तरफ से चुनाव लड़े थे और प्रेसिडेंट भी बने थे। जेटली के राजनीतिक करियर का सबसे महत्वपूर्ण मोड़ था इमरजेंसी। डीयू में वो सरकार के विरोध का प्रतीक बने और उन्हें जेल में 19 महीने तक रहना पड़ा। वो जेल में उसी सेल में थे जहां अटल बिहारी वाजपेयी थे और उनकी राजनीति की प्रारंभिक शिक्षा वहीं से शुरू हुई। अटल ने जेटली की मेधा को पहचान लिया था और इमरजेंसी खत्म होने के बाद उन्हें इलेक्शन लड़वाना चाहते थे, लेकिन उनकी उम्र उस समय महज 24 साल ही थी और लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए मिनिमम 25 साल होनी चाहिए। ये पहला इलेक्शन जो अटल चाहते थे, उसके लिए जेटली को बहुत इंतजार करना पड़ा। इमरजेंसी के कारण वकालत की पढ़ाई रुक गई थी, लेकिन उन्होंने उसको जारी रखा। लेकिन बीजेपी से भी वो जुड़े रहे। जब कोई क्लाइंट उनके पास में केस लेकर आता था तो वो उस पर उतना ध्यान नहीं देते थे, वो कुछ और करने लगते थे, लेकिन वो उसको बहुत अच्छे से सुन रहे होते थे। क्लाइंट इससे गुस्सा होकर तो चला जाता था, लेकिन कोर्ट में हियरिंग के समय वो प्रिपेयर होकर ही आते थे। ऐसा बोला जाता है कि वो दो कोट लेकर चलते थे। वो इवनिंग में बीजेपी दफ्तर आकर वकालत का कोट उतारकर प्रवक्ता का कोट पहन लेते थे। उन्नीस सौ उनासी में वीपी सिंह की सरकार में उन्हें सबसे कम उम्र का एडिशनल सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया। ये सब उनके आर्ग्यूमेंट टैक्टिक्स को देखते हुए किया गया था। 1996 में जब आडवाणी पर जैन हवाला केस में भ्रष्टाचार का आरोप लगा तो उनके वकीलों की टीम में जेटली भी शामिल थे। जेटली बहुत ही शौकीन आदमी थे। उनको घड़ी पहनने का बहुत शौक था। वो ऐसी घड़ियां पहनते थे जो भारत में किसी के भी पास नहीं होती थी। 1999 में वाजपेयी की सरकार में उन्हें मिनिस्टर ऑफ स्टेट बनाया गया था।
जेटली को बोला जाता था कि वो गलत पार्टी में सही व्यक्ति थे। बीजेपी में हाई पोजीशन के लिए आरएसएस की बैकिंग होनी जरूरी है, लेकिन कभी वो आरएसएस का इनसाइडर पर्सन नहीं बन पाए। इनकी इन्हीं इलिट ग्रुप से कनेक्शन की वजह से उन्हें बीजेपी का प्रेसिडेंट नहीं बनाया गया। 2005 में आडवाणी ने बीजेपी प्रेसिडेंट का पद छोड़ा था। उस समय लगता था कि जेटली की बारी आ गई है, लेकिन ये जिम्मेदारी राजनाथ सिंह को दे दी गई। जेटली बहुत ही उम्दा पॉलिटिकल मैनेजर थे। 2005 में नीतीश कुमार पहले इलेक्शन में बीजेपी के साथ बहुमत हासिल नहीं कर पाए। दूसरे चुनाव से पहले जेटली ने ही बीजेपी की टॉप लीडरशिप को कन्विंस किया कि नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री चेहरे के साथ जाना जाना चाहिए और जेडीयू एंड बीजेपी का कोalition पावर में आ गया। 2008 में भी जेडीयू के साथ गठबंधन टूटने के कगार पर था, तब जेटली ने इंटरवेन किया था। हालांकि जेटली की नरेंद्र मोदी से अच्छी बनती थी। जब 1995 में मोदी को गुजरात से निकालकर दिल्ली भेजा गया तो दोनों की दोस्ती बढ़ने लगी थी। मोदी को दिल्ली में अपना एक बंदा चाहिए था जो वहां से मीडिया और नेताओं को मैनेज कर सके, जिनका हर पार्टी में कांटेक्ट हो। जेटली ने 2002 दंगों पर आडवाणी जी को सपोर्ट किया था। मोदी को 2014 के चुनाव का पीएम फेस डिक्लेयर करने में जेटली के पॉलिटिकल मैनेजमेंट का बहुत बड़ा हाथ है। मोदी चाहते थे कि जेटली चुनाव लड़े और उसके लिए सबसे सुरक्षित सीट अमृतसर चुनी गई। कांग्रेस ने वहां पर पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह को खड़ा कर दिया। मुकाबला जो केक वॉक जैसा होने वाला था, बहुत ही टक्कर वाला हुआ और जेटली चुनाव हार गए। ये पहली बार था जब उन्होंने इलेक्शन लड़ा और वो हार गए। लेकिन हारने के बाद में मोदी ने अपनी कैबिनेट में वित्त और डिफेंस जैसे अहम पोर्टफोलियो उनको दिए। मोदी गवर्नमेंट को नोटबंदी, जीएसटी, इन सब में जेटली ने पब्लिक के सामने अच्छे से डिफेंड किया था। 2019 के इलेक्शन से पहले उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को लेटर लिखकर बोला कि आगे वो खराब स्वास्थ्य के चलते सरकार में शामिल नहीं हो पाएंगे। उनके किडनी से रिलेटेड हेल्थ इशू की वजह से, जिसे वो लंबे समय से जूझ रहे थे, उस कारण ही उनकी मृत्यु हो गई। अरुण जेटली जैसे लोगों से यही सीख मिलती है कि नेटवर्क और कनेक्शन पॉलिटिक्स में कितना महत्वपूर्ण होता है।